नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेघा के Smart Garden में। दोस्तों, आज संडे है और संडे को मैं अक्सर अपना गार्डन आपके साथ शेयर करती हूँ, आपको टूर करवाती हूँ, घुमाती हूँ, अपने प्लांट दिखाती हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज कृष्ण कमल से शुरुआत करते हैं। कृष्ण कमल यानी राखी बेल बहुत प्यारे फूल खिलते हैं और दोस्तों बिल्कुल राखी की तरह ही होते हैं। भीनी भीनी सी खुशबू है इनके फूलों में और छोटी छोटी कलियाँ आप देख रहे हैं। दोस्तों, ये सारा कमाल बारिश के पानी का भी कह सकते हैं और जो मैंने अपने प्लांट को अभी खाद दी है गुड़ाई करने के साथ साथ, तो उसका भी बोल सकते हैं। तो प्लांट को टाइम टाइम से अगर खाद मिलती रहे ना तो फ्लावरिंग बहुत अच्छी होती है और फ्लावरिंग के साथ दोस्तों प्लांट एकदम से हेल्दी भी होता है। तो मौसम के अनुसार ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। मैंने कटिंग से लगाया है दोस्तों, एक बार मैं प्लांट लेकर आई थी, उसके बाद मैंने बहुत सारे प्लांट बना लिए हैं। और अच्छी अगर आप खाद देते हैं तो चाहे वो परमानेंट प्लांट हो, चाहे बेल वाले प्लांट हो, सारे बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। सपोर्ट दे दिया है, सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी होता है बेल वाला प्लांट को, या रस्सी वगैरह का ऐसे भी दीजिए। गुलाब, गुलाब तो अभी बहुत अच्छे से खिल रहा है और ढेरों फूल रोज़ खिलते हैं। और दोस्तों ग्रोथ इतनी अच्छी हो गई है, आप जो पत्तियां देख रहे हैं जिनका रेड रेड कलर है, तो सारी निशानी होती है कि प्लांट बहुत हेल्दी है। और फूलों की साइज़ भी बढ़ गई है, लगभग पाँच छः गमलों में मेरे गुलाब लगे हुए हैं, सारे बहुत हेल्दी हो गए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बटन रोज़ है, लेकिन दोस्तों बटन रोज़ के फूलों की साइज़ थोड़ी छोटी होती है, लेकिन इन फूलों की साइज़ बहुत अच्छी हो गई है। तो अमृत वर्षा हो रही है अभी। और दोस्तों इतनी अच्छी बारिश तो मैं क्या ही कहूँ, हमारे यहाँ बहुत अच्छी बारिश तो नहीं हो रही है, धूप ज़्यादा तेज़ है, लेकिन फिर भी दोस्तों मौसम का कमाल होता है। अब हिबिस्कस आप देख रहे हैं, हिबिस्कस पुराने हिबिस्कस है ये, और दोनों हिबिस्कस बहुत अच्छी ग्रोथ पर आ गए हैं। मैंने इनकी प्रूनिंग कर दी थी। मधुमालती आप देखिए दोस्तों, एक बार फूल खिल चुके हैं और अब वापस से फ्लावरिंग रेडी है। ये जो नाग चंपा है, मैं आपको और भी प्लांट दिखाऊंगी। बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा, या फिर आप इसको बोल सकते हैं एक मासूम सा फूल इसको बोल सकते हैं। ये जो प्लांट है उसका नाम भी बहुत प्यारा है, टच मी नॉट। और दोस्तों इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ये प्लांट मैंने बीज से ही लगाया था। बीज वगैरह क्या है, जब फूल सूख जाते हैं इस तरह से तो सीड पॉट बनते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है। और उसके बाद एक सीड पॉट में लगभग दो या तीन चार क्या पता कितने बीज होते हैं। मेरे पास बहुत सारे बीज रखे हैं इसके, तो उससे आप इनको बड़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और मैंने तो वैसे ही बिखेर दिए थे यहाँ वहाँ कहाँ भी, तो बहुत प्लांट अभी ग्रो हो गए हैं। तो दोस्तों टच मी नॉट प्लांट बहुत प्यारा सा है। इसके बाद स्पाइडर प्लांट देख लिए, थोड़ी सी नज़र हम इंडोर प्लांट पर भी डाल देते हैं। स्पाइडर प्लांट है ये, इसमें से बेबी पप्स जो निकलते हैं ना, बहुत प्यारे लगते हैं। एक शंखला शंखला श्रृंखला की तरह होते हैं। थोड़ी सी जीवान लड़खड़ा रही है।
तो वो श्रृंखला आप देखेंगे बहुत प्यारी लगती है। अभी जो प्लांट है सारे के सारे अच्छी ग्रोथ पर है। और यहाँ पर हमने जो पान की बेल लगाई थी तो मदर प्लांट हमने छोड़ दिया था, सिर्फ डंडिया, तो उनमें फुटाव आ गया है। फुटाव दोस्तों आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा जो पत्तियों का शेप निकलने लगा है। तो बहुत जल्दी रिपोर्टिंग करूँगी। अभी मेरे पास गमले नहीं थे इसलिए मैंने रिपोर्टिंग नहीं की है। बहुत जल्दी आपको इसकी अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मैं ज़रूर शेयर कर दूँगी। ये चार्ली क्रीपर है और ये जो आप देख रहे थे ड्रेसिना है। चार्ली क्रीपर बहुत प्यारी सी पत्ती वाली हैंगिंग बास्केट में बहुत प्यारी सी लगती है और ये एकदम पुदीने की तरह होती है। फैलाव पूरा गम जो पोट है कब कर लेता है पता ही नहीं चलता। ये रबड़ प्लांट है, अस्सी रुपये में शायद मैं लेकर आई थी इस प्लांट को, लेकिन एक प्रकृति का कमाल आपको दिखाती हूँ। जो आप ये देख रहे हैं ना, ये कवर है, कवर पत्तियों का, और उसमें से अंदर से पत्ती निकलेगी। लगभग एक पत्ती को निकलने में दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं और बोल बिल्कुल मेच्योर पत्ती बाहर निकल कर आती है। ये देखिए दोस्तों, ये ई रेंथिमम है, वेरीगेटेड है, मतलब बहुत प्यारा से पिंक पिंक पत्तियाँ इसमें से निकलती है, पिंक मेहरून। ये कटिंग से ही लगाया था मैंने। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाते हैं। बहुत जल्दी मैं आपको इनकी कटिंग लगाना बताऊंगी। हमारे यहाँ बारिश इतनी अच्छी नहीं हो रही है तो कटिंग से ज़्यादा मैं लगा नहीं रही हूँ, कुछ कुछ कटिंग से मैंने लगाई है। ये देख रहे हैं आप, ये है हमारा क्रोटन। क्रोटन हर गार्डन में आपको मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों क्रोटन जो है एक बहुत ही हार्डी प्लांट है। मैंने देखा है मेरे यहाँ बहुत कम मिट्टी में लगा है और जितनी भी वैरायटी है दोस्तों सारी जो है मैंने कटिंग से ही लगाई है। जो इनके मदर प्लांट में ख़रीद कर लाई थी वो तो मैंने अपने फ्रेंड वगैरह को दे दिए, क्योंकि मैं नए नए प्लांट बनाती रहती हूँ। इनके डॉट, पोल्का डॉट इनको बोलते हैं, बहुत प्यारे से लगते हैं। और ग्रीन ग्रीन पत्तियों पे येलो कलर के डॉट वैसे ही बहुत ऐसे लगता है किसी ने पानी या फिर येलो कलर छिड़क दिया है इन पर। यहाँ पर भी देखिए कुछ कटिंग में निकाल निकाल कर देती रहती हूँ, क्योंकि दोस्तों बांटने से ही चीज़ें बढ़ती है। और मेरे जो है बहुत सारे प्लांट मेरे ऐसे ही आए हैं, जैसे मैं दे देती हूँ वैसे वो लोग भी मुझे दे देते हैं। तो कटिंग वगैरह से हम प्लांट रेडी करते रहते हैं। कभी-कभी किसी से कटिंग नहीं लगती है तो मैं कटिंग लगा कर भी दे देती हूँ। ये हेड जोट प्लांट है, जो मैंने देखा है आयुर्वेदिक जो प्लांट होते हैं ना वो बहुत इजी होते हैं, इजी टू ग्रो होते हैं, मतलब वो बड़ी आसानी से ग्रो हो जाते हैं, बिना मेहनत के ग्रो हो जाते हैं। ये हेड जोट प्लांट मैंने पूरा कट कर दिया था और वापस इसकी ग्रोथ हो गई है। ये मनी प्लांट है जो जड़ें रह गई होगी गमले में। ये पान की बेल है, यहाँ वहाँ मैंने बहुत कटिंग लगाई है, मुझे ढेर सारे प्लांट चाहिए इसके। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये है अफ्रीकन प्लांट। पूरा इंडोर गार्डन में नहीं दिखाने वाली हूँ अभी, अभी बहुत सारे प्लांट मुझे ऐड करने हैं और कुछ जो प्लांट है, जैसे कोलियस वगैरह, मेरे गर्मियों में बहुत बुरी तरह से ख़राब हुए हैं। मुश्किल से एक आध प्लांट बचा होगा। ये भी इस प्लांट का मुझे ढंग से नाम पता नहीं है, शायद ईरेंथिमम ही है, लेकिन अगर इसका सही नाम आपको पता हो तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि नाम में मेरे अक्सर गड़बड़ी हो जाती है। पिछली बार भी मुझे किसी ने बताया येलो कलर के फूल थे तो ये टोरोनिया है, फिर किसी ने बताया बटर कप है। तो भाई जिसको जैसा नाम याद है, आपको पता है तो आप वो उसी नाम से उसे आप बुला सकते हैं। ये है बैकबोन डेविल्स। अब जब अलग अलग नाम होते हैं ना तो मुझे समझ में नहीं आता है मैं क्या नाम दूँ इन प्लांट को। ये जो आप गुलाब के प्लांट देख रहे हैं ना, गुलाब के प्लांट में जैसे फंगस वगैरह मतलब क्या है, कीड़ा इल्ली लग जाती है तो नीम ऑयल का छिड़काव करते रहिए। अभी अभी बारिश में क्या है, हल्की फुल्की बारिश हुई, उसके बाद फिर बारिश होती नहीं है ना तो इल्ली लगने लग जाती है जो छोटे छोटे से कीड़े लगने लग जाते हैं और वो दिखते भी नहीं हैं। तो आप नीम ऑयल का छिड़काव ज़रूर कीजिए शैम्पू वगैरह के साथ मिलाकर, जिससे क्या होगा कि जो नई पत्तियाँ निकलती है ना वो ख़राब ना हो। मेरे तो शुरुआत हो गई है इल्लियाँ लगने की। और नीम ऑयल के साथ मैं शैम्पू या फिर सिरका मिलाकर इन प्लांट पर अप्लाई करने वाली हूँ। तो दोस्तों बीच बीच में मैं आपको सजेशन भी देती रहती हूँ कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। नाग चंपा और चंपा दोनों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, बहुत प्यारे प्यारे से फूल खिल रहे हैं। और यहाँ है हिबिस्कस। हिबिस्कस दोस्तों जितनी ज़्यादा वैरायटी उतनी ज़्यादा खूबसूरती है। और आप देखेंगे कि मैं करीब से दिखाती हूँ आपको कितने प्यारे से फूल खिल रहे हैं। और इनकी जो डंडियाँ है ना, जो लटकन निकलती है, बहुत प्यारी सी लगती है मुझे, अलग ही लुक देती है फूलों को। यहाँ पर डेंथस थे जो बहुत पुराना प्लांट है, बहुत पुराना सा मतलब है, पिछले साल का है और लगभग आठ से दस महीने हो गए इसमें फ्लावरिंग हो ही रही है। और मेरे यहाँ पर आप देखेंगे जो ये पर्पल कलर है ना, उसके बहुत ज़्यादा, ये इस प्लांट, इस फूल की बोल रही थी मैं, बटर कप बताया है किसी नाम, तो भाई जिसको भी नाम पता होता है ना सही सही, वो मेरे कमेंट में ज़रूर डालिएगा। ये कनेर प्लांट है, ओलियंडर, ये भी बहुत हार्डी प्लांट होता है। और ये जटोल्पा, और ये प्लांट बहुत पुराने हो गए हैं मेरे, कम से कम पाँच छः साल हो गए हैं। तो मैं चाहती हूँ कि ये मैं कहीं जाकर ज़मीन पर लगा दूँ और मैं नए प्लांट रेडी करूँ। तो इस बारिश में मैं कनेर प्लांट भी कटिंग से लगाऊँगी। ये देखिए दोस्तों, ये गुल मेहंदी और साथ में ही गेंदा और गुल यू गुल्फो, इस क्या नाम है इसका, मुझे नाम ही नहीं आ रहा है, जब आएगा जब बताऊंगी। और ये सारी गेंदा और गुलदावदी की कटिंग लगा रखी है हमने। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये एक कटिंग और साथ में गडालिया के बीज भी ग्रो हो गए। एक कटिंग अडेनियम की भी लगी हुई है और पूरा गार्डन एकदम से हरा भरा और प्यारा सा रंग बिरंगा सा हो रहा है। ये टच मी नोट के बीज यहाँ गिर गए होंगे ना तो यहीं पर ग्रो हो गए हैं। मतलब बहुत हार्डी प्लांट होता है, बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। ये डॉग प्लांट है, डॉग फ्लावर इसमें आता है, डॉग की तरह इनका मुँह होता है। ये भी बहुत अच्छे से चल रहा है पिछले साल का। ये डहेलिया है, ये भी पिछले साल का ही है। जो बल्ब थे वो मैंने इसी में छोड़ दिए थे। ये रेसुला कुछ करके प्लांट है, ये भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग भी करता है, बहुत प्यारा फ्लावरिंग होती है। गोल्फिना गोल्फिना नाम है दोस्तों इसका। मैंने वाइट कलर के जो फूल दिखाए थे और ये फूल जब भी ऐसे पकने लग जाते हैं ना तो मैं निकाल कर अदर गमलों में डाल देती हूँ। क्या जाता है, नए नए प्लांट रेडी होते हैं और मैं अपने दोस्तों को देती रहती हूँ। ये देखिए, नर्सरी वगैरह में भी बहुत सस्ते में ये प्लांट मिल जाता है, तीस, चालीस, पचास रुपए में ये प्लांट मिल जाता है। तो इस तरह से प्लांट लाकर आप ग्रो ज़रूर कीजिएगा। ये एक मधुमालती आप कटिंग से लगा सकते हैं। एक बार और अपन जो है, मैं आपको एक बार और दिखाती हूँ। मुझे बहुत मोहित कर रहे हैं ये फूल दोनों, बहुत प्यारे से लग रहे हैं। कलर एकदम से देखिए, एकदम से डार्क कलर है। और हिबिस्कस का पिंक भी है, ये पिंक देखिए, वाइट भी है, मैंने आपको शुरुआत में दिखाया था। पिच भी है, पिच में अभी शायद फूल नहीं खिल रहे हैं। देखते हैं, आगे चलते हैं, अगर दिखते हैं तो। ये विनका विनका बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। ये नाग चंपा है। नाग चंपा के मेरे पास बहुत सारे प्लांट है, सारे के सारे कटिंग वगैरह से ही मैंने रेडी किए हैं। और नाग चंपा तो बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है, जहाँ आप कटिंग मिट्टी में दबा देंगे ना वहीं इनमें जड़ें आ जाती है, लेकिन थोड़ा इंतज़ार करना होगा। और ये जो आप विनका के प्लांट देख रहे हैं ना, तो जैसे ही बारिश शुरू हुई ना, इतने इतने फूल खिलने लग गए हैं। और देखिए दोस्तों, अलग अलग डॉट है इनके बीच बीच में। और ये देखिए यहाँ पर। तो दोस्तों गन जो संडे है तो उसके दिन मैं अपना गार्डन आपके साथ शेयर करती हूँ। पूरा तो मैं नहीं दिखा पाती हूँ, लेकिन जितना भी दिखा पाई तो आपको मेरा गार्डन कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कुछ गलतियाँ हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितने प्यारे से इसमें रजनीगंधा में फूल खिल रहे हैं, बल्ब से ग्रो होने वाला प्लांट है ये। ये देखिए यहाँ पर हिबिस्कस है। मैं अक्सर आपको अपडेट देती रहती हूँ। ये प्लांट मैंने रिपोर्ट कर दिए हैं। हिबिस्कस अभी एक और कटिंग से लगा हुआ है, वो भी मैं रिपोर्ट करूँगी। धन्यवाद दोस्तों।